हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं defacto classes. प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं geometrical meaning of differential equation, यानी कि जो <clears throat> differential equation होती है उसका geometrical मीनिंग क्या होता है, वो किस चीज़ को डिनोट करती है या वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है, वो सारी बातें आज हम यहाँ पढ़ेंगे भी। तो इतना हम जानते हैं कि जो differential equation का geometrical मीनिंग है, यानी कि the differential equation geometrically represent the family of curve और सम इंडिविजुअल कर्व्स। अब इसका मीनिंग क्या है कि जो geometrical मीनिंग <coughs> है इसका differential equation का, वो क्या है कि एक differential equation रिप्रेजेंट करती है फैमिली ऑफ कर्व्स को। अब ये जो फैमिली ऑफ कर्व्स क्या होती है, अब कर्व से तो आपको समझ में आता है कि कोई फंक्शन गिवन है उसकी कर्व हो सकती है। अब ये उनकी फैमिली का क्या मीनिंग है कि किसी कर्व की फैमिली क्या हो सकती है, वो सारी चीज़ें आज हम यहाँ पढ़ेंगे। तो एक चीज़ और ध्यान रखें, जो किसी भी differential equation का ऑर्डर होता है, ऑर्डर मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था, ऑर्डर का मीनिंग क्या है कि कितने ऑर्डर का वो डेरिवेटिव किया है। फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है तो उसका ऑर्डर फर्स्ट हो गया, सेकंड डेरिवेटिव किया है तो ऑर्डर सेकंड हो गया, थर्ड डेरिवेटिव है तो ऑर्डर क्या हो गया, थर्ड हो गया। यानी कि हम ये लिख सकते हैं the order of a differential equation, a differential equation, किसी भी differential equation का ऑर्डर रिप्रेजेंट्स, किसको रिप्रेजेंट करता है, नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट्स। कॉन्स्टेंट लिख सकते हो या फिर उनको हम पैरामीटर बोलते हैं भी, parameters present in the differential equation, ठीक है, इन द differential equation. अब वो किसको रिप्रेजेंट करता है कि कितने पैरामीटर प्रेजेंट है किसमें, differential equation में। क्लियर। अब यहां से हम फर्स्ट ऑर्डर की जो differential equation है उसका एग्जांपल लेके चलते हैं। फॉर एग्जांपल, अब जो हमने एग्जांपल लिया है वो किसका है, फर्स्ट ऑर्डर differential equation कि एक हम फर्स्ट ऑर्डर differential equation के एग्जांपल से आपको समझाएंगे। Let suppose, let the equation of the curve, of the curve, या फिर ये जो equation है एक स्ट्रेट लाइन की है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं equation of the straight line. Straight line की equation हम लेते हैं। जो स्ट्रेट लाइन की equation होती है वह equal to y equal to m x plus five लिख लेते हैं, यानी कि ये स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म बोलते हैं, y equal to m x plus c होता है। हमने यहाँ वैल्यू क्या लिखी, y equal to m x plus five. ये जो फाइव है ये क्या है, y का इंटरसेप्ट है भी। क्लियर। अब ये तो सिंपल क्या है कि equation गिवन है, इसको हमने किस में चेंज करना है, differential equation में। अब यहां से हम करेंगे differentiating with respect to x.
अब यहाँ से इस लाइन का मीनिंग समझिए। अब यहाँ इस equation के अंदर कितने कांस्टेंट है भी, कितने पैरामीटर है, ओनली m है। ये एक्स वाई तो क्या है, वेरिएबल है, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट। वाई किस टाइप का है, हाँ डिपेंडेंट, एक्स किस टाइप का है, इंडिपेंडेंट, और m यहाँ क्या है, पैरामीटर, यानी कि एक ही पैरामीटर है <coughs> एक ही कांस्टेंट है, इस तरीके से आप बोल सकते हो। तो ये क्या होगी, फर्स्ट ऑर्डर की differential equation बनेगी इससे। तो यहाँ से देखिए with respect to x derivative करते हैं, तो y का d y upon d x, m x का डेरिवेटिव क्या आएगा, m। अब हम क्या करते हैं, जो m की वैल्यू आई है वापस उसको इसी में पुट कर देते हैं। तो यहाँ से equation क्या होगी, y is equal to x into में m, x into में d y by d x और प्लस फाइव। ये जो आई है ये क्या है, एक differential equation है। ये क्या है, differential equation. अब हमें ग्राफ से समझना है कि जो differential equation है ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है। तो let us suppose ये हम एक्सिस ले लेते हैं, ये एक एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, एक्स डैश से और ये <coughs> वाई डैश से भी, इस तरीके से। अब हमें दिखाना है कि ये जो differential equation है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है। अभी मैं बोल रहा था फैमिली ऑफ कर्व को, यानी कि वो फैमिली ऑफ कर्व है क्या, वो चीज़ें देखिए। यहाँ से, यहाँ से अब y is equal to m x plus five है, जो y का इंटरसेप्ट है वो क्या है, फाइव, यानी कि अगर हम x की जगह जीरो पुट कर दें इसमें, हम यहाँ इस equation में put x is equal to zero, तो y की वैल्यू हमें क्या मिलती है अभी, फाइव, यानी कि जो स्ट्रेट लाइन है जीरो फाइव पॉइंट से पास होगी। तो लेट सपोज ये जो पॉइंट है ये हम मान लेते हैं भी जीरो कोमा फाइव पॉइंट है, क्लियर। अब ये स्ट्रेट लाइन इस पॉइंट से पास होगी, लेकिन उसकी डायरेक्शन किस टाइप की होगी वो किस पे डिपेंड करती है, m की वैल्यू पे। M क्या है यहाँ, स्लोप ऑफ द लाइन, क्योंकि जो dy by D x, अगर यहाँ से हम dy by D x की वैल्यू निकालते हैं, dy by D x, ये क्या आएगा, y minus five upon x, ये क्या है, slope of line, slope of line, ठीक है, जिसको हम जनरली किससे भी डिनोट करते हैं, m से भी डिनोट करते हैं भी। यानी कि इस लाइन की जो पोजीशन है वो किस पे डिपेंडेंट है, एक पैरामीटर जो क्या है m। अब वो स्लोप क्या होगा, अगर उसका स्लोप let suppose <coughs> यानी कि स्लोप का मीनिंग क्या होता है, x के पॉजिटिव एक्सिस के साथ एंगल, अगर एंगल जीरो है तो वो स्ट्रेट लाइन इस तरीके से x के पैरेलल भी हो सकती है एक्स एक्सिस के, उसका स्लोप वन भी हो सकता है, उसका स्लोप टू थ्री फोर कुछ भी हो सकता है भी, यानी कि वो इस पॉइंट से पास होगी, ये जो पॉइंट लिखा है, यानी कि यहाँ से क्या, इस पॉइंट से ये सारे के सारी लाइनें क्या हैं, पास होती हैं। यानी कि ये जो differential equation है ये, ये किसको रिप्रेजेंट करती है भी, इनफाइनाइट number of straight lines, ठीक है, infinite number of straight line. और इन्हीं को हम क्या नाम देते हैं, family of the curve, family of the curve. Clear. अब इसका लिंक हम बनाते हैं solution के साथ। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि जनरल solution होता है, पर्टिकुलर solution होता है। अब ये क्या है, ये जनरल solution है, ये जो differential equation यहाँ लिखा गया है। क्लियर। अब ये किसको रिप्रेजेंट करती है, फैमिली ऑफ कर्व को। अब अगर मैं स्लोप की वैल्यू यहाँ जीरो रख देता एम की जगह, तो इसका मीनिंग क्या होता कि ये जो लाइन है वो किसके पैरेलल आती, एक्स एक्सिस के, यानी कि ये एक ही लाइन आती, क्योंकि बाकी सारे का स्लोप जीरो थोड़े ना है, हर एक लाइन का स्लोप क्या है, अलग अलग है। यानी कि ये क्या है, फैमिली ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट करती है, इसको जनरल solution बोल देते हैं इस तरीके से। लेकिन पर्टिकुलर solution के अंदर क्या होता है, सिर्फ एक ही स्ट्रेट लाइन आती है कि हम जनरल solution में उस पैरामीटर की वैल्यू रख देते हैं। क्लियर। अब यहाँ से जो फर्स्ट ऑर्डर differential equation है वो किसको रिप्रेजेंट करती है, infinite number of straight line, या फिर इसको हम क्या बोलते हैं, फैमिली ऑफ कर्व को। क्लियर। तो यहाँ पे ये भी लिखा जा सकता है इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व्स, ठीक है। ये किसको रिप्रेजेंट करेगी, इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व्स को, क्योंकि जरूरी नहीं है कि स्ट्रेट लाइन हो, वो कर्व भी हो सकती है। तो जो फर्स्ट ऑर्डर differential equation है वो रिप्रेजेंट करेगी इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व्स को। अब हम सेकंड ऑर्डर पे चलते हैं भी। अब सेकंड ऑर्डर इसको रफ कर देते हैं। अब सेकंड ऑर्डर में आपको डिफरेंस पता चलेगा। अब सेकंड ऑर्डर पढ़ने के लिए हम इसको रफ कर देते हैं यहाँ से इस तरीके से। जो सेकंड ऑर्डर differential equation है उसका अभी एग्जाम्पल लेते हैं। अब सेकंड ऑर्डर differential equation क्या कहती है वो देखिए, यहाँ से हम एग्जाम्पल लेंगे सेकंड ऑर्डर differential equation का। सेकंड ऑर्डर differential equation. अब यहाँ से इस लाइन को दोबारा फिर पढ़िए कि ऑर्डर ऑफ differential equation किसको रिप्रेजेंट करता है, पैरामीटर्स को भी, कितने पैरामीटर होंगे। अब यहाँ हमने एक equation ली y is equal to m x plus c. इस डायग्राम को ध्यान से देखते रहना है, पिछला एग्जाम्पल का डायग्राम है। अब वहाँ जो हमने एग्जाम्पल लिया था वहाँ c की जगह क्या था, फाइव, यानी कि y का इंटरसेप्ट हमें ऑलरेडी गिवन था। हमने जो भी लाइन क्रॉस करवाई वो इस पॉइंट से ही क्रॉस करवाई, कहीं आगे पीछे नहीं लेकर गया। यानी कि ये जो चक्कर है ये एक जगह फिक्स है, एक ही लाइन को हम क्या कराते जा रहे हैं, रोटेट, यानी कि इसकी पोजीशन कुछ भी हो सकती है, वो किस पे डिपेंड करती है, एम पे। अब यहाँ देखिए ध्यान से, सेकेंड ऑर्डर में जो पैरामीटर है वो कितने हैं, टू। यहाँ पे जो पैरामीटर्स बनेंगे वो बनेंगे भी टू। पैरामीटर कौन से कौन से हैं, एक m है और दूसरा क्या है, c। अब दो पैरामीटर है तो डबल ऑर्डर डेरिवेटिव होगा। तो फर्स्ट हम डिफ्रेंशिएट करते हैं with respect to x, d y by d x equal to क्या हो गया, m हो गया, यानी कि एम एक्स का डेरिवेटिव m, c कॉन्स्टेंट है, derivative zero. Double order derivative करोगे d square y upon d x square की वैल्यू क्या होगी, जीरो, यानी कि ये क्या आई, differential equation. क्लियर, ये यहां से हमने क्या निकाल ली, differential equation. अब इस differential equation में और जो पहले differential equation लिखी थी उनमें क्या डिफरेंस है, ये चीज़ देखिए। इसका डायग्राम हम यहाँ बना लेते हैं भी, क्योंकि इसके डायग्राम कई सारे बनाने पड़ेंगे, एक डायग्राम नहीं होगा इसका। अब यहाँ देखें, अब हमने पिछले में क्या किया था, जो हमने equation ली थी y is equal to m x plus five, हमने x की वैल्यू जीरो पुट की थी, y की वैल्यू फाइव, यानी कि एक ऐसा पॉइंट आ गया था जो हर एक लाइन इससे पास होगी। अब सपोज यहाँ हम x की वैल्यू जीरो पुट कर दें, अब y की वैल्यू क्या आने वाली है, c। <coughs> y की वैल्यू क्या आएगी, c। अगर इस equation में x की जगह हमने जीरो पुट कर दिया तो ये हमें देगा कि y की वैल्यू क्या होगी, c होगी। अब c तो कुछ भी हो सकता है, c भी क्या है, कांस्टेंट। लेट सपोज अगर c की वैल्यू हुई जीरो, ठीक है, अब c की वैल्यू तो जीरो है, लेकिन फिर भी ये स्ट्रेट लाइन किस पे डिपेंड करती है, m पे, यानी कि स्लोप क्या होगा। हो सकता है कि स्ट्रेट लाइन की पोजीशन ये आ जाए, हो सकता है ये एक्स एक्सिस वाला ही रहे, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस, हो सकता है ये स्ट्रेट लाइन ऐसे आए, इस तरीके से, इस तरीके से, यानी कि so on infinite number of line आएगी। ये तो कब होगा, जब c की वैल्यू जीरो है। क्लियर। अगर यहाँ c की वैल्यू वन हो जाए, क्योंकि कांस्टेंट है कुछ भी हो सकता है, तो इसका जो ग्राफ बनेगा वो किस तरीके का बनेगा अभी, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। अब c की वैल्यू वन होगी तो y का इंटरसेप्ट क्या आएगा यहाँ, वन, वो ओरिजिन की बजाय क्या हो जाएगा, वन। तो यानी कि वो स्ट्रेट लाइन ऐसे भी हो सकती है इस तरीके से, यानी कि इस वन से हम पास करवाएंगे, इस वन पॉइंट से, तो ये भी हो सकती है भी, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, सो ऑन, बहुत सारी लाइनें आ सकती है, यानी कि वो वन से भी पास हो सकती है। बस इस ये जो डायग्राम है इसको एक तरीके से समझो, ये एक चक्कर है, ऐसे हमने चक्कर को ओरिजिन पे भी रख सकते हैं, हम इस चक्कर का जो सेंटर पॉइंट है वन पे भी रख सकते हैं, इस चक्कर का सेकंड जो सेंटर पॉइंट है ये इसको उठा के टू पे भी रख सकते हैं, इसको उठा के थ्री पे भी रख सकते हैं, फोर पे भी, यानी कि वाई एक्सिस पे जितने भी पॉइंट है इसको देखो, स्टार्टिंग में ओरिजिन पे था, थोड़ा ऊपर रख लिया। अगर मैं एक और डायग्राम बना देता हूँ यहाँ से, लेट सपोज ये ओरिजिन, ये पॉइंट वन, ये पॉइंट टू, तो वो स्ट्रेट लाइन इस तरीके से भी हो सकती है। क्लियर, यानी कि ये ये सारे, ये सारी लाइनें यहाँ इस टू से पास हो रही है। क्लियर। अब यहाँ पे ये जो चक्कर था इस टाइप से ओरिजिन पे था, उठाया थोड़ा वन पे ले गए, फिर उठाया टू पे ले गए, यानी कि इस चक्कर को हम आगे बढ़ा सकते हैं, नीचे भी जा सकता है अगर सी की वैल्यू क्या हुई नेगेटिव, यानी कि वाई एक्सिस पे इसका जो सेंटर है वो कहीं पे भी हो सकता है। जब इसका सेंटर एक था फर्स्ट में, फर्स्ट ऑर्डर differential equation में, तब भी क्या थी, इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व्स थी, यानी कि फैमिली ऑफ कर्व थी। लेकिन अब डबल में क्या हुआ, यानी कि सेकंड ऑर्डर differential equation में infinite number of infinite curves आई भी। Clear, infinite number of infinite curves, क्योंकि सी की वैल्यू भी कुछ भी हो सकती है और एक पॉइंट पे इनफाइनाइट कर्व्स एग्जिस्ट करती है। क्लियर। तो यहाँ से एक बार डायग्राम को रफ कर देते हैं, ये पहले वाले डायग्राम को, और आपको बताते हैं कि जो differential equation है वो क्या-क्या रिप्रेजेंट करती है। अब मैं यहाँ से लिखता हूँ, ये मेन मेन पॉइंट है अभी। First order differential equation, first order differential equation represents the infinite number of curves, infinite number of curves. ये किसको रिप्रेजेंट करती है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ कर्व्स को, यानी कि और जो सेकंड ऑर्डर differential equation है, second order differential equations represents the infinite number of infinite number of infinite curves, यानी कि दो बार इनफाइनाइट हो गया ना, या इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, इनफाइनाइट का स्क्वायर नंबर ऑफ कर्व्स, इस तरीके से आप इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। क्लियर। यानी कि जो सेकंड ऑर्डर differential equation है वो कितनी कर्व्स को रिप्रेजेंट करेगी, इनफाइनाइट का स्क्वायर। इनफाइनाइट की जो मल्टीप्लाई है वो किससे होगी, इनफाइनाइट से, क्योंकि देखिए जब सेंटर जीरो पे था इनफाइनाइट, फिर एक पे, दो पे, तीन पे, ये वैल्यू कहाँ तक जा सकती है, सो ऑन इनफाइनाइट जा सकती है, इनफाइनाइट इंटू इनफाइनाइट इनफाइनाइट का स्क्वायर, इस तरीके से। ये जस्ट एक इमेजिनेशन है। इन अब अगर आपको ये पूछा जाए इनफाइनाइट की वैल्यू क्या है, इनफाइनाइट क्या है, एक सिंबल है एक ऐसी वैल्यू के लिए जो मैथ में क्या है, हाईएस्ट वैल्यू है, इससे बड़ी कोई वैल्यू है ही नहीं। अगर हमने इनफाइनाइट इंटू इनफाइनाइट कर दिया, इनफाइनाइट का स्क्वायर भी, जब यही सबसे लार्जेस्ट वैल्यू है, स्क्वायर करोगे ये भी तो क्या होगी, लार्जेस्ट वैल्यू ही होगी। यानी कि ये सिर्फ समझने का खेल है, इमेजिनेशन है भी। जब भी डायग्राम बनाया गए तो इमेज बननी चाहिए माइंड के अंदर कि ये जो ये सर्कल है, ये चक्कर टाइप है कि कैसे बोला जा रहा है कि इसको वन पॉइंट पे रख दो, टू पे रख दो, थ्री पे रख दो, फिर मैंने रख के दिखाया जीरो वन टू, आगे सो ऑन सारे पॉइंट्स पे आप रख सकते हो। अब क्वेश्चन आता है, अगर थर्ड ऑर्डर Third order differential equation है, थर्ड ऑर्डर differential equation वो किसको रिप्रेजेंट करेगी? थर्ड ऑर्डर differential equation किसको रिप्रेजेंट करेगी? अगर आप पहले दो समझ चुके हैं तो थर्ड आपको 100% समझ में आ गया। अब इस वीडियो के देखने के बाद ये जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स के अंदर देना है कि जो थर्ड ऑर्डर differential equation है, फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि इसमें जो पैरामीटर्स हैं, पैरामीटर्स कितने होंगे और, अ, जो ये रिप्रेजेंट करेगी, represents dash number of curves, यानी कि कितनी नंबर ऑफ कर्व को ये रिप्रेजेंट करेगी और थर्ड ऑर्डर differential equation में कितने जो हैं वो पैरामीटर्स होंगे, ये आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, क्योंकि कमेंट बॉक्स में लिखोगे तो मुझे भी आइडिया होगा कि आपको क्या चीज़ें समझ में आई है कि जो differential equation है वो किसको रिप्रेजेंट करती है, फैमिली ऑफ कर्व को, ये आप समझ चुके हैं। अब फैमिली ऑफ कर्व कैसे बनी, क्योंकि वो किस पे डिपेंडेंट थी, यहाँ एम स्लोप, हमें स्लोप नहीं पता क्या है, अब स्लोप पे ही डिपेंडेंट है ना कि स्ट्रेट लाइन ऐसे आई स्लोप जीरो हो गया, थोड़ा ऊपर चला गया स्लोप पॉजिटिव सो ऑन, फिर यहाँ ऐसे गया तो स्लोप नेगेटिव हो गया, यानी कि स्लोप वेरी करता है। अब स्लोप अगर फिक्स हो जाए तो एक ही स्ट्रेट लाइन आती, अब स्लोप वेरी करता है तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ क्या आई स्ट्रेट लाइन। तो प्यारे बच्चों ये था geometrical meaning of differential equation जो basic concept के अंदर आता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कुछ थ्योरम्स है और उसके बाद हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, देखते रहिए defacto classes.